बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम खिचड़ा बनाएंगे और वो भी बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। तो इसको बनाना बहुत आसान है और ये बहुत झटपट से बन जाता है और बहुत ज़्यादा इसमें मेहनत की ज़रूरत नहीं होती है। तो चलिए देख लेते हैं कि किस तरह से इसे बनाना है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे चने की दाल है, मूंग की दाल, उड़द की दाल, तुअर की दाल और काली मसूर की दाल। तो सारी दाल को हमने 3 से 4 घंटा पहले धो के अच्छे से भिगो देना है। उससे दाल हमारी बहुत जल्द सॉफ्ट हो जाएगी और बहुत ज़्यादा इसको टाइम नहीं लगेगा गलने में। तो इसके लिए इसको धो के 3 से 4 घंटा ज़रूर भिगाएं और दाल का जितना दाल है उतना ही पानी लेंगे और हम 2 टीस्पून भर के नमक डालेंगे और इसमें 1 टीस्पून हल्दी डालेंगे। तो हल्दी और नमक डाल के हर चीज़ को बॉईल करना है ताकि अच्छे से नमक और हल्दी का फ्लेवर आ जाए सारी चीज़ में। तो ये इसको एकदम सॉफ्ट होने तक पका लेना है और देखते हैं हम दाल हमारी बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, अच्छे से गल गई है। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारी दाल गली है। तो ये इसको हमने मैशर से मैश कर लेना है अच्छे से। खिचड़े में दाल बिल्कुल मैश की हुई रहती है, जितने भी हम सामान इसमें डालते हैं सब मैश किया हुआ ही अच्छा लगता है। तो इसके लिए इसको अच्छे से घोट ले और फिर एक बड़े बर्तन में जिसमें आपने खिचड़े को बनाना है तो उसमें ये दाल को उसमें ट्रांसफ़र कर दें। ये देखिए, इस तरह से हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको ढक के साइड में रख देंगे। फिर हम यहाँ पर लेंगे जौ। ये जौ आसानी से किराना शॉप पे मिल जाती है। देखिए ये जौ है तो बग़ैर छिलके वाला। तो इसको तो ओवरनाइट सोक करना है, ये इसको टाइम लगता है थोड़ा सॉफ्ट होने में। ओवरनाइट सोक करें और फिर ये देखिए मैं धो के इसे अच्छे से वॉश करके भिगाई थी, तो इसके लिए वही पानी मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। फिर से इसमें हम नमक डालेंगे और हल्दी डालेंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और फिर इसे भी हाई फ्लेम पर एक मतलब प्रेशर आने देंगे और लो फ्लेम पे इसे तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए कुक करेंगे, क्योंकि इसको पकने में काफ़ी टाइम लगता है। तो फ्लेम को एकदम लो करें और बस 20 मिनट तक पकने दें बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो देखिए ये 20 मिनट बाद हमारा ये जौ भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हुआ है। तो जिस बर्तन में हमने दाल को निकाला है उसी में हम ये अपना जौ भी ऐड कर देंगे। देखिए इस तरह से हमने इसमें ऐड कर देना है सारा इसमें। ये देखिए इस तरह से। और फिर हम इसे मिक्स कर लेंगे दाल को और जौ को। इसे हमने बहुत ज़्यादा मैश करना होता है, तो इसको जितनी भी चीज़ हम इसमें डालते जाएंगे और उसे मिक्स करते जाएंगे। फिर हम इसे ढक के साइड में रखेंगे। फिर यहाँ पर हम लिए चना, 1 कप चना है, उसको हमने 5 से 6 घंटे पहले भिगो के रखा था। तो चने में भी हम नमक और हल्दी डालेंगे और इसको भी सॉफ्ट होने तक पका लेंगे।
और ये देखिए हाई फ्लेम पर एक मतलब प्रेशर आने देंगे और लो फ्लेम पे इसे कुक कर लेंगे। और ये देखिए चना भी हमारा सॉफ्ट हो गया, तो चने को भी हम दाल और ये जौ के साथ मिक्स करेंगे और मैशर से मैश करते जाएंगे। और इसे बिल्कुल अच्छे से मैश करना है, गरम गरम में ही मैश करेंगे तो ये अच्छे से मैश हो जाएगा। इसको ठंडा होने से पहले ही बहुत ज़्यादा इसे मैश करते जाना है। और ये देखिए ये अच्छे से मैश हो गया, इसे हम साइड में रखेंगे। और अब हम गोश्त की तैयारी कर लेते हैं। तो गोश्त को बनाने के लिए पहले हम मसाला तैयार करेंगे। तो प्रेशर कुकर में 2 से 3 टेबल स्पून तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। फिर हम इसमें 2 मीडियम साइज़ की प्याज बिल्कुल बारीक कटी हुई इसमें ऐड कर देंगे। और प्याज को बस हल्का सा पिंक होने तक फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा डार्क गोल्डन या ब्राउन नहीं करना है। और ये देखिए हाई फ्लेम पे इसे पकाएंगे तो ये प्याज हमारी हल्की पिंक हो गई है। ये देखिए इस तरह से सॉफ्ट हो गई है। तो बस हम इसमें मटन ऐड करेंगे जो कि है 750 ग्राम के करीब। तो ये मटन हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो बोनलेस भी यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर मैं हड्डी वाला गोश्त इस्तेमाल कर रही हूँ, आपकी अपनी चॉइस है, आप जैसा पसंद करते हैं इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए इसमें गोश्त डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम लेंगे 1 टीस्पून है धनिया पाउडर, 2 टीस्पून है गरम मसाला, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, 1/4 टीस्पून काली मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून ज़ीरा पाउडर है और 1 टीस्पून है लाल मिर्चों का पाउडर। और नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैं यहाँ पर 1.5 टीस्पून नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। हमने सारी चीज़ में नमक डाला हुआ है तो इसके लिए नमक एहतियात से डालें, बहुत ज़्यादा एक साथ ना डाल दें। फिर हम इसमें ऐड करेंगे 4 टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ ही हम इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। 10 से 12 हरी मिर्च है, इसे भी हमने ग्राइंडर जार में डाल के ग्राइंड कर लिया है, तो ये भी ऐड करेंगे। हरी मिर्च भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे 2 मीडियम साइज़ के टमाटर, सॉरी 3 मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, उनको भी हमने रफली चॉप किया हुआ है और वो भी इसमें ऐड करेंगे गोश्त में और इसको अच्छे से भूनेंगे हाई फ्लेम पे। देखिए इस तरह से, देखिए इसे हाई फ्लेम पे भूनते हुए पका लेंगे। फिर हम इसका प्रेशर लगा के गोश्त को एकदम अच्छे से सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। आपका गोश्त जितने टाइम में सॉफ्ट होए जब तक इसे पकाना है। और फिर ये हमारी दाल देख लेते हैं, दाल और ये जौ वगैरह ये सब अच्छे से मिक्स हो गया। गोश्त भी हमारा सॉफ्ट हो गया है, अच्छे से पक गया है। तो गोश्त को चेक करना है पहले और फिर हमने इसमें डालना है। गोश्त एकदम अच्छे से गला हुआ होना चाहिए।
तो ये देखिए हमने गोश्त को भी इसमें ऐड कर दिया है और फिर इसे हम अच्छे से मैश करेंगे और इसमें हम पानी डालेंगे तकरीबन 1 से 1.5 लीटर के करीब। तो ये थोड़ा सा पतला होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए क्योंकि ये ठंडा होने के बाद बहुत ज़्यादा थिक हो जाता है। तो इसके लिए थोड़ा सा हमने इसे पतला रखना है। तो अब इसे अच्छे से मिक्स करते रहेंगे और ये देखिए जब सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए इसमें तो फिर हम इसमें डालेंगे पानी। तकरीबन 1 से 1.5 लीटर पानी डालना है हमने इसमें। और ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसे गैस पे चढ़ाएंगे और इसको बॉईल होने देंगे। फ्लेम को हमने मीडियम रखना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखना है क्योंकि ये नीचे से बहुत जल्द पकड़ने लगता है। तो इसके लिए मीडियम फ्लेम पे ही कुक करेंगे। और देखिए मीडियम फ्लेम पे इसमें बॉईल आ गया तो इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और प्याज, तली हुई प्याज डालेंगे और फिर से इसे मिक्स करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने मिक्स करते हुए इसे पका लेना है और ये ज़बरदस्त सा हमारा khichda बनकर तैयार है। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। देखिए मैं इसे आपको सर्व करके बताती हूँ। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त और सुपर यमी बना था। तो हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो इसमें थोड़ी सी प्याज और भुना हुआ ज़ीरा स्प्रिंकल करेंगे और थोड़े से पुदीने और लीमू के साथ इसे सर्व करेंगे। तो ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। बस हमें इसी कंसिस्टेंसी का चाहिए और ये बहुत ज़बरदस्त बना था। तो ज़रूर से ट्राई कीजिए रेसिपी को। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. अल्लाह हाफिज़।